नमस्कार, मैं हूं आपके साथ पवन शर्मा और आप देख रहे हैं CNEWS Bharat. वक्त है न्यूज बुलेटिन का। इस बुलेटिन में बात होगी बुलंदशहर में एक किसान पिता का नाम रोशन करने वाली बेटी की, हमीरपुर में हाईवे किनारे बनी दुकानों में हुए हादसे की और मुरादाबाद में शोपीस बने सामुदायिक शौचालय की। ऐसी तमाम खबरों पर बात करेंगे विस्तार से। तो आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला।
खबर बुलंदशहर से, जहां एक बेटी ने अपने पिता का नाम रोशन किया है। बुलंदशहर में किसान की बेटी सदफ इमरान जज बनी है। जज बनने पर सदफ का ढोल नगाड़ों के साथ स्वागत किया गया। फर्स्ट अटेम्प्ट में PCSJ की परीक्षा उन्होंने पास की है। आयोग में लास्ट डेट के बाद फॉर्म पहुंचने पर आयोग द्वारा सदफ का आवेदन अस्वीकार कर दिया गया था। सुप्रीम कोर्ट द्वारा सदफ को परीक्षा का मौलिक अधिकार तब दे पाई थी वो पहली परीक्षा, और उसके बाद उन्होंने इसे क्लियर भी कर लिया। बुलंदशहर से CNEWS संवाददाता अदनान इबाद की रिपोर्ट। खबर हमीरपुर से, जो अनियंत्रित ट्रक हाईवे किनारे बनी दुकानों में घुस गया। एक के बाद एक आधा दर्जन दुकानों में बेकाबू ट्रक घुसता हुआ चला गया। सभी दुकानों में हुई टूट फूट, दुकानदारों का लाखों का नुकसान हो गया। कबरई से गिट्टी लादकर कानपुर की तरफ ये ट्रक जा रहा था कि सुमेरपुर कस्बे के पास बस स्टैंड का ये मामला सामने आया है।
भैया क्या नाम है आपका, कहाँ रहते हैं?
उत्तम गुप्ता।
अच्छा, क्या घटना हुई है?
घटना जो है सर जो है वही जो है 1:30 बजे के आसपास जो है कबरई से एक ट्रक आया बहुत तेज़ रफ्तार में, और वो ड्राइवर जो है ड्रिंक भी किए था। आया सीधा जो ट्रांसफार्म को उड़ाते हुए हमारी दुकान में घुस गया, जिससे हमारा जो है लाखों रुपए का नुकसान हो गया है। और जो है पूरे जो है बक्सा, अलमारी, कूलर वगैरह सब डैमेज हो गए हैं, सब जो पचक गए हैं। और इसके बाद जो है वो सीधा जो है घुस गया अंदर जो है।
किसी प्रकार की कोई हताहत तो नहीं हुई है वैसे?
नहीं, और किसी का हादसा नहीं हुआ जो है, बस हम लोगों का नुकसान हुआ है।
क्या मांग करते हैं?
सर हम मांग यही करते हैं कि हमारा सिर्फ जो है जो नुकसान हुआ उचित हमारा नुकसान दे दिया जाए जो है, बस यही मांग करते हैं।
लगभग कितना नुकसान हुआ?
लाखों रुपए का नुकसान है।
मैं आपका क्या घटना हुई है?
सुधीर गुप्ता। सर यही 1:30 बजे करीबन ट्रक आया है कबरई से, गिट्टी लदा हुआ, तो उसने रफ्तार बहुत तेज़ रफ्तार में आया है, खंभे को तोड़ते हुए सीधे दुकानों में घुस गया है।
हम्म।
हमारी दुकान में काफ़ी नुकसान हो गया है, 60-65 हज़ार करीबन नुकसान है। टीन शेड वगैरह टूट गया है।
क्या अभी तक पुलिस प्रशासन आया, किसी प्रकार की मदद?
पुलिस प्रशासन कोई नहीं आया है अभी।
क्या चाहते हैं?
हम मुआवजा लेना चाहते हैं, जो हमारा है नुकसान उसको भरपाई कर दें बस। ये।
नाम है आपका?
भूरा
कहाँ रहते हैं?
बरुआ सुमेरपुर में।
क्या घटना हुई है?
तो एक ट्रक आया 2 बजे रात के, खम्मा से और टकराते हुए ट्रांसफार्म गिराते हुए हमारी दुकान में आ घुसा और हमारा लाखों का नुकसान हो गया। मशीन टूट गई, हम लेटे भी थे यहीं तो चोट नहीं आई किसी को और लाखों का नुकसान हो गया। मशीन टूट गई, एक रेंजर साइकिल टूट गई और यहीं दुकान में आके यहीं पलट गया दुकान के अंदर ही।
जब घटना हुई थी कैसा क्या महसूस हुआ था? कैसे आप, हाँ, तो कैसे जानकारी हुई जब घटना हुई, क्या स्थिति थी?
2 बजे जब ट्रक पलटा तो धड़ाक से आवाज़ आई, जब मशीनों के ऊपर गिरा तब हमने जाने तो उठ के देखा तो ट्रक पलटा था।
भैया क्या नाम है आपका?
हमारा नाम मंतू विश्वकर्मा है।
कहाँ के रहने वाले हैं?
यहीं भरुआ सुमेरपुर।
अच्छा, क्या घटना हुई है रात्रि में?
रात को 1:30 बजे 1:31 पे ट्रक बेकाबू ट्रक आया बिल्कुल किनारे से। ड्राइवर नशे की हालत में था, ट्रांसफार्मर तोड़ते हुए सीधे मकान में जा घुसा, जिससे हमारा लगभग 2 लाख के लगभग नुकसान हो गया मकान का। और हमारी 4 दुकानें किराएदार हैं, तो उनकी दुकानों का पूरा क्षतिग्रस्त हो गई, बहुत नुकसान हो गया। हम यही अपील करते हैं कि हमारी क्लेम उनसे मुआवजा दिलाया जाए उचित।
हमीरपुर से CNEWS संवाददाता बृजेश की रिपोर्ट। खबर है मैनपुरी से, जहां खनन माफिया ने एसडीएम को धमकी दी। जब ऑडियो viral हुआ तो जिला प्रशासन हरकत में आया। खनन माफिया को पकड़ने के लिए पुलिस ने शिकंजा कसना शुरू कर दिया। आपको बताते चले कि कुछ दिन पहले एक ऑडियो viral हुआ था, जिसमें खनन माफिया एसडीएम को धमकाने की आपस में बात कर रहा था। ये बात जब पुलिस प्रशासन को पता चली तो उन्होंने उच्च अधिकारियों के साथ इस ऑडियो की जानकारी ली। उच्च अधिकारी ने ऑडियो का संज्ञान लेते हुए थाना पुलिस को तत्काल मुकदमा दर्ज कर आरोपी को जल्द से जल्द गिरफ्तारी के निर्देश दिए। जब इस बात की पूरी जांच पड़ताल की गई तो पता चला कि धमकी देने वाला प्रमोद यादव गांव बल्लमपुर का निवासी है। दूसरा व्यक्ति अजगर उर्फ मोहित, ये चंदा का निवासी है। प्रभारी निरीक्षक ने दोनों के विरुद्ध थाने में मुकदमा दर्ज कराया। देर रात ही पुलिस ने दोनों आरोपियों की तलाश में दबिश दी, लेकिन गांव में पहुंचने पर पुलिस को आरोपियों के घर पर ताले लगे मिले, जिसके बाद आरोपियों की अभी तक गिरफ्तारी नहीं हो पाई है।
वन विभाग की खाई खोदे के आए बताऊं एसडीएम साहब पकड़ ली
बड़े
हैं नहीं तो उनकी गाड़ी पे चढ़ा दी एसडीएम साहब की नहीं जाई मुँह में। हाँ जम जे रहो भुगत ली सब सजा फांसी सब भुगत ली जिंदा नहीं जाए थे हम पछे नहीं आ रहे मशीन के एसडीएम साहब तो एसडीएम साहब।
को धमकी देने का एक ऑडियो viral हो रहा है। बताया जा रहा है कि कोई खनन माफिया है जो कि उनके ऊपर जेसीबी चढ़ा देकर उनकी जान लेने की बात कर रहा है।
एसडीएम किसनी के संदर्भ में सोशल एवं प्रिंट मीडिया पर यह viral ऑडियो संज्ञानित हुआ, जिसमें कतिपय दो लोग ऐसी बात करते प्रतीत हो रहे हैं संबंधित एसडीएम के विरुद्ध। तत्क्रम में एसडीएम किसनी को निर्देशित किया गया है कि वो अपने स्तर से न सिर्फ जांच ही करें बल्कि अपितु तर्कसंगत विधि संगत कार्रवाई करते हुए अवगत भी करें।
सर, ये भी मामला संज्ञान में आया कि पूर्व में भी उप जिलाधिकारी किसनी ने अपनी जान को खतरा बताते हुए एक पत्राचार भी किया है जिला।
हाँ, पत्राचार भी उनका जो आया था उसी क्रम में पहले भी उन पर विधि संगत कार्रवाई होती रही है, क्योंकि ऐसे जो लैंड या भूमाफिया हैं उनके जो खनन को लेकर के तो संज्ञानित जो viral हुआ है उसके संदर्भ में विशेष तौर पर निर्देशित किया गया कि वो जांच करें और कार्रवाई भी करें।
मैनपुरी से CNEWS संवाददाता कुलदीप दीक्षित की रिपोर्ट। खबर मुरादाबाद से, जहां भगतपुर ब्लॉक की ग्राम पंचायत सत्तीखेड़ा के सार्वजनिक सामुदायिक शौचालय में गंदगी का अंबार लगा हुआ है। सरकार ने सार्वजनिक शौचालयों में लाखों रुपए खर्च कर डाले। कहीं जर्जर हालत है तो कहीं लटके पड़े ताले दिखाई देंगे। सरकार ने देश को खुले में शौच मुक्त बनाने के लिए शहर से लेकर गांव तक सार्वजनिक शौचालयों का निर्माण कराया, लेकिन यहाँ का शौचालय गंदगी के अंबार से पटा पड़ा है। सतीखेड़ा के सार्वजनिक शौचालय में आपको कोई सुविधा नहीं मिलेगी। जिस उद्देश्य से सरकार के द्वारा शौचालय बनवाया गया था, इस शौचालय में ना तो पानी है, ना तो साफ सफाई और ना ही कोई और व्यवस्था है, जिसके चलते लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ता है। कई बार ग्राम प्रधान राजेंद्र सिंह और सचिव से कहा गया, लेकिन कोई भी जनता की बात नहीं सुनता है।
कहाँ की रहने वाली हैं?
शक्ति खड़े की सर।
सतीखेड़े की। अच्छा, ये जो शौचालय बना हुआ है वो कौन सी ग्राम पंचायत में है?
ये शक्ति खड़े से।
सतीखेड़े में ही है। प्रधान जी कौन है इसके?
यहाँ राजेंद्र प्रधान।
राजेंद्र। आप यहाँ क्या क्या पद है आप पर यहाँ?
केयरटेकर हैं।
केयर टेकर हो आप। अच्छा अच्छा।
कब कब से हैं यहाँ केयर टेकर आप?
कम से कम 3 साल से हूँ मैं।
3 साल से हैं आप। अच्छा, यहाँ की जो व्यवस्था है, कहीं तो पानी नहीं है और जो बाहर शावर लगे हुए थे वो भी नहीं है। कितने दिनों से ये समस्या आ रही है यहाँ?
बस सर मुझे बस शुरू में मिले थे 3000 रुपये बस।
अच्छा।
अब 3 साल हो गए, 1 रुपये नहीं मिले जब से।
अच्छा, आपको पैसा नहीं मिला।
ना।
अच्छा, जो यहाँ की टूट है, जो मरम्मत के लिए प्रधान जी आते हैं यहाँ या करवाते हैं काम या नहीं करवाते?
नहीं नहीं।
वो भी नहीं करवाते।
अच्छा, आप यहाँ पे केयर टेकर के पद पे मौजूद हैं शौचालय पर, और यहाँ इतनी गंदगी के अंबार लगे हुए हैं, क्या है इसका पूरा मामला जरा बताओ।
हाँ। गंदगी के बाद मुझे कोई चीज़ नहीं है, पैसे नहीं मिलते मुझे, झाड़ू तक के भी पैसे नहीं मिले मुझे। अब 3 साल हो गए, कोई झाड़ू नहीं कुछ नहीं, तो अपने 6000 से थोड़ी ना लगा दूंगी मैं।
जी। अच्छा, जो प्रधान जी हैं, जो सचिव हैं, आप उनसे उन्होंने।
हाँ हाँ, सुनवाई करे तो करे, कोई बात नहीं, ऐसे काम करो जाओ।
अच्छा। अच्छा, ऐसे ही करे जाओ, उन लोगों ने ये कह दिया।
हाँ।
आपने शिकायत भी करी उन लोगों से?
शिकायत करी मैंने, ब्लॉक भोजपुर में भी शिकायत करी थी मैंने, और प्रधान जी से शिकायत करी।
अच्छा। प्रधान जी क्या कह देते हैं?
प्रधान जी कहते थे कि अरे चलो हो, मिल जाएंगे, बजट नहीं आए बस।
अच्छा,
अच्छा, ये कह देते हैं बजट नहीं आया।
हाँ, सफाई के लिए कोई बजट नहीं आए।
सफाई के लिए कोई बजट नहीं है।
जी। अच्छा, यहाँ लाइट की भी व्यवस्था नहीं है?
नहीं ना मीटर है ना कुछ है इसमें।
जी जी जी। और ये जो कुछ टंकियाँ थी वो भी टूटी पड़ी हैं, वो टोटी भी टूटे।
सब टूटे पड़े हैं, कुछ तो मैंने अपने पास से भी लगा दी मैंने।
अच्छा, आपने अपने पास से भी लगा दी है।
हाँ हाँ, और 1 साल तक अपने पास से ही लगाई मैंने। अब कहाँ तक लगाऊँ बताओ सर, मैं गरीब आदमी हूँ और 6000 रुपये मिलते हैं, अपने बच्चे पाले हैं क्या अपने 6000 रुपये इसमें शौचालय में लगा दूँ?
जी। प्रधान जी कुछ सहयोग नहीं करते?
ना ना।
कुछ नहीं करते। अच्छा, ये शौचालय के पास में कुछ कूड़ा है और झंकार लगे हुए हैं, तो आपने नहीं कहा कि इनको साफ करा दो यहाँ से?
कोई रिक्स ही ना लेते, कोई करते नहीं है, तो मैं इसमें क्या कर सकती हूँ। बस यही कल भी मैंने ये अपने ये जो है फैल चुके हैं सब में गंदगी, तो कल ही झांगे मैंने सब।
जी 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 जी। अच्छा, कितने यहाँ टॉयलेटों में पानी आ रहा है?
पानी में तो बस दो ही।
दो में ही है, बाकी सब ऐसे ही पड़े हैं।
हाँ, और एक बाथरूम है, और सब बेकार।
एक बात में बाकी सारे ऐसे ही सारे बेकार
हाँ
सब बेकार है, शौचालय इस्तेमाल करने लायक नहीं है
हाँ,
हैं। जी।
ये सार्वजनिक शौचालय।
वैसे सुबह को बहुत आते भी है इस्तेमाल करते, वैसे ये दो ही शौचालय उधर को करते हैं बस।
दो ही शौचालय हैं। तो अच्छा, इसमें गंदगी भी काफ़ी है ना, बहुत ज़्यादा गंदगी है।
हाँ, गंदगी ये है, बाहर तक की भी लैट्रिन करते हैं, और ये लगा लो सब में करते हैं लैट्रिन।
जी जी
और मैं भी कहाँ तक सफाई करूँ बताओ, झाड़ू नहीं है, कुछ नहीं है।
जी।
अपने पास से झाड़ू बहुत दिला चुकी हूँ मैं, अब 3 साल में
ठीक।
अच्छा, सार्वजनिक शौचालय के लिए तो पैसा देते हैं, ऊपर से पैसा आता है, तनख्वाह देते हैं।
बताओ एक झाड़ू थोड़े ना चलेंगे। बस तनख्वाह देते हैं बस। हाँ, वही अभी 4 महीना हुआ, अभी कोई तनख्वाह नहीं आई।
ठीक है।
मुरादाबाद देहात से CNEWS संवाददाता जाबिर हुसैन की रिपोर्ट। खबर रोहतास जिले से है, जहां पर सठुआ में 11 कुंडीय रुद्र महायज्ञ होना है। श्री राम कथा का आयोजन किया गया है। 23 मई को जल यात्रा के साथ यज्ञ प्रारंभ हुआ, जो कि 30 मई तक चलेगा। इस यज्ञ में कथा वाचिका भुवनेश्वरी जी के मुखारविंद से संध्या 5 बजे से 8 बजे तक श्री राम कथा का श्रवण किया जा सकता है। वहीं सुबह 7 से 9 बजे तक शिव पुराण की कथा सुनकर भक्त अपने जीवन को धन्यवाद कर सकते हैं। रोहतास से CNEWS संवाददाता विकास कुमार पाठक की रिपोर्ट।
फिलहाल इस न्यूज बुलेटिन में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए CNEWS Bharat के साथ। हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।